ये कहानी है भारत के एक ऐसे उपक्रम की जिसका वर्णन सदै भी कारखानों की जननी के रूप में हुआ है एवं जिसने राष्ट के आत्मनर्भर बनने के मार को प्रशस्त किया है विश्व में प्रौध्योगिकी के चेत्र में निरंतर अग्रणी हो रहे राष्ट के विकास तथा एक धुड़ बुनियात की आवशक्ता को जिसने सदै भी साखार किया है वो है भारी अभियंत्रण मेगम निमिटिग राष्ट के निर्माण हे तू मशीनों के निर्माण में कारे रत एक नए भारत के निर्माण की ओर बीते छे दशकों से चल रही हमारी इस यात्रा में हम निरंतर भारत की विकास यात्रा के अभिन अंग रहे हैं स्वदेशी शोर एवं विकास के साथ साथ उत्पादन के द्वारा हमने मेक इन इंडिया की पहल को मूत रूप दिया है हमने इस पात, खनन, विद्योट, रेलवेट, पर्मानो, अंतरिक्ष अनुसंधान, रक्षा और राष्ट्र के रणनीते कारिक्ष शेत्रों में एक अमिट छाप छोड़ी है उपकारण डिजाइन, अभियांतर की और ओद्योगिक उत्पादन में दक्षिता के साथ साथ हमने उत्पादन की अनूठी प्रक्रियाओं को भी विकसित किया है राची में 21 लाग वर्मीटर के क्षेत्र में फैले HEC कैंपस में फाउंडरी फोर्ज प्लांट, हेवी मशीन बिल्डिंग प्लांट, हेवी मशीन टूल्स प्लांट और प्राजेक डिविशन स्थित है HEC को विशिष्ट गुडवत्ता वाले उत्पादों, प्रणानियों और सेवाओं के लिए ISO मानकों से मानिता प्राप्थ है फाउंडरी फोर्ज प्लांट यानि FFP भारत में स्थित सबसे बड़े फाउंडरी और फोर्जिंग केंद्रों में सेख है स्कोडा चेक गणराज्य के सहयोग से स्थापित ये प्लांट भारी कास्टिंग और फोर्जिंग का उत्पादन करता है तथा अपने विशिष्ट मेटलर्जिकल विकास के लिए जाना चाता है HEC प्लांट में 130 टन की सिंगल कास्टिंग या इंगट को ढालने की क्षमता है फोर्जिंग के लिए प्लांट में 6000 और 2650 टन की क्षमता के हाइड्रॉलिक प्रेस के साथ साथ छोटिक शमता वाली प्रेस भियूपलब्ध है हीट फ्रीट्मिंट के सुविधाओं में लो फ्रीक्वेंसी इंडाक्शिन हार्टनिंग, नाइट्राइडिंग भट्टी और इलेक्ट्रिक पिट भट्टी शामिल है हीसी के पास अपनी क्याप्टिव ऑक्सिजन, एसेटिलीन और उत्पादग गैस संयत्र भी है प्लांट में एनेबीयल द्वारा मानित अप्राथ एक प्रयोग शाला भी उपलब्ध है इसके द्वारा इन हाउस की मिटेरियल की सनव्रचना की चाज की जा सकती है और मिटेरियल की गुणवत्ता पर नियंद्रण भी रखा जा सकता है फाउंडरी और फॉजिंग के अलावा प्लांट में सहायक इकाया भी उपलब्ध है इसमें पैटन शॉप, मोल्डिंग और फैटलिंग शॉप शामिल है हेवी मशीन बिल्डिंग प्लांट यानी HMBP ततकालीन सोवियत संग के सह्योग से स्थापित किया गया था यहाँ विशिष्ट मशीन टूल से वं हेवी ड्यूटी जॉब के संचालन के लिए सभी उपकरण उपलब्ध है यहाँ प्लांट HEC द्वारा निर्धारत गुणवत्ता संबंधी सभी मांदंडों का कडाई से पालन करते हुए भारी मशीनरी और उपकरणों का निर्मान करता है HMBP में विभिन कार्यशालाएं उपलब्ध है सभी कार्यशालाओं में असेंबली विभाग है जहां ग्राहकों की साइट पर भेजनी से पहले मशीनों का नियंतरित संकलित परिक्षण किया जाता है यह विशिष्ट मशीनिंग सुविधाओं से लेस है जिसकी द्वारा हमारी क्ष्रमताओं का निरंतर विकास हुआ है यहां प्लेट बेंडिंग, शीरिंग और प्लेनिंग के लिए फाब्रिकेशन सुविधाई भियुपलब्ध है हम बीपी में एक विशाल भंडारन स्थल है और परिसर में एक रेलवे साइडिंग की सुविधा भी है हेवी मशीन टूल्स प्लांट याने हम टीपी एचीसी का एक और गौरवानवित प्लांट है चेक गणराज्य के स्कोडा के सहयोग से स्थापिद हम टीपी हेवी मशीन टूल्स का निर्माण करता है जो कोर्क शेत्रों के साथ साथ रणनीतिक शेत्रों को भी अपनी सेवाई प्रदान करता है हम टीपी की प्रमुक मशीनी सुविधाओं में ऐसे उपकरण है जो नाकीवल तकनीकी रूप से उन्नत है बलकि उपकरणों की विभिन्ड डिजाइन, परिमाण और क्षमता की व्यापकता को भी पूरा करता है HEC का एक प्रोजेक्ट डिविशन भी है जो अवधार्ना और डिजाइन से लेकर निश्पादन तक टर्न की प्रोजेक्ट्स को क्रियान विद करता है आज प्रोजेक्ट डिविशन कोईला और अयसक हैंडलिंग प्लांट और कोईला वाशिरी को स्थापित करने का कारे करता है विभाग में एक तक्नीकी टीम कारे रत है जिसमें अनुभवी डिजाइनर, टिक्नलोजिस्ट और निपोण इरेक्षिन और कमिशनिंग इंजिनियर शामिल है HEC में अनुसंधान एवं उत्पाद विकास विभाग है जो प्रतेक प्लांट के लिए सेवा प्रदान करता है इस विभाग को योग्या और समर्पित टेक्नोक्राट की एक टीम संचालत करती है जो और द्योगिक उत्पादन के लिए डिजाइन इवं कारेविधी के मूल्यांकन का कारे समहालती है भारत में डिजाइन और अभियांत्रकी के विकास को बनाई रखने के लिए यह विभाग नवीनतम कैज सॉफ्ट्वेर से लैस है राश्ट्र के विकास में योगदान देते हुए हमने अपने उत्पादों को लगातार विस्तारत किया है खनन की क्षेतर में हमने 2,60,000 टन से अधिक के उपकरणों की आपूर्थी की है इन उपकरणों में शामल है 5 घन मीटर बकिट क्षमता की विद्योत रोब शोवल, 24 घन मीटर बकिट क्षमता और 96 मीटर की बूम लंबाई वाली वॉकिंग ड्राट लाइन और क्रशर की विस्तर शिंखला इसपाद क्षेत्र में HGC ने बोकारो और वायजाक में एकत्रित इसपाद सईयत्रों की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान दिया है हमने भिलाई, रावरकेला और दुरकापूर इसपाद सईयत्रों के विस्तार में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है उपलब्द कराए गए अन्य उपकरणों में शामिल है ब्लास्ट भट्या, कंटिनियस कास्टिंग मशीन, इसपाद कार खानों के क्रेन, रोलिंग मिल, इसपाद कलन कन्वर्टर, मिक्सर, सिंटर प्लांट उपकरण, फॉजड रोल, स्लाग काप, कोक पुशर और कोक ओवन उपकरण भारत के रक्षक शेत्र के लिए HEC सदैव ही स्वदेशी करण की आवश्यक्ताओं को पून करने में एक अग्रणी कार खाना रहा है भारतिय सेना के युद्ध टैंकों के लिए हम विभिन उपकरणों की आपूर्ती करते हैं और साथ ही भारतिय नौसेना के युद्ध पोतों के लिए भी हम विभिन उपकरणों का उतपादन और आपूर्ती करते हैं HEC आयात प्रतिस्थापन में तेजी से आ रहे नवीन परिवर्तनों को सम्मिलत करने ही तो निरंतर प्रयासरत है परमानों क्षेतर में HEC ने परमानों दबाफ बोत अर्थात नूकलिय प्रेशर वेसल के लिए अल्ट्रा क्लीन स्टील द्वारा विशेश फॉर्जिंग का सफर्ता पूर्वक निर्मान किया है अल्ट्रा क्लीन स्टील को रासायनिक संरचना के बारीक नियंद्रण के साथ-साथ विकसित किया जाता है अपनी इस क्षमता के साथ हमने रणीतने अनुप्रयोगों के लिए महत्वपूर्ण आपूर्ती की है ये धातो कर्मक्षेत्र के ऐसे मील के पथर है जिन्होंने भारत को अपनी उत्पादन प्षमता के लिए अगली कतार में खड़ा कर दिया है H.E.C. ने राश्ट्र के महत्वकांगशी अंतरेक्ष कारिक्रमों में भी महत्पूर्ण योगदान दिया है H.E.C. ने इस रोश्रीहरी कोटा में द्वितिय लॉंच पाड परियोजना के दौरान, मोबाइल लॉंच पाड, टावर ख्रेन, होरिजॉंटल स्लाइडिंग डोर और अंतरेक्ष वाहन निर्माण भवन के लिए फोल्डिंग प्लाटफॉर्म के विनिर्माण में भी हमें विवित पुरसकारों से अलंकरित कर मानिता प्रदान की गई है। हम तकनीकी कौशल विकसित करने और अपने देश के युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए चार दशकों से भी अधिक समय से एक प्रसिक्षन संस्था और एक नर्संग स्कूल जला रहे हैं। और अपने देश्वासियों के प्रती समर्पिद है। हम हैं भारी अभियंत्रण मेगम लिविटेड राष्ट्र के निर्माण हे तू मशीनों के निर्माण में कारे रत एक नई भारत के निर्माण की ओर। हम लार्ड लार्सिक्षक्स क्मूर लार्सिक्षक्स